बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students, I am your psychology teacher 101। Welcome to our channel vu short notes. सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम न्यू वीडियोस आप लोगों तक पहुंच सके। Today our lesson is lesson number 7, the humanistic approach and the cognitive approach. आज हम दो अप्रोचेस को डिटेल से देखेंगे। सबसे पहले ह्यूमनिस्टिक अप्रोच। इस अप्रोच के मुताबिक क्या था कि इंसान जो होता है वो फेस करता है चॉइस को बिटवीन साइको एनालिसिस और बिहेवियरिज्म, ठीक है। 1950 से 1960s में इसको सेंस किया गया, ठीक है। नेक्स्ट फ्रायड जो था उसने इसमें अटेंशन को ड्रॉन किया कि डार्कर फोर्सेज होती हैं अनकॉन्शियस की, और स्किनर जो था वो इंटरेस्टेड था सिर्फ इफेक्ट ऑफ रेनफोर्समेंट पे कि किस तरह रेनफोर्समेंट जो है वो इसमें इमर्ज आउट हुआ। नेक्स्ट जो है इस अप्रोच में ये किस पे फोकस करेगी, the idea of that people are in control of their life, जहाँ पे इंसान खुद सेल्फ के थ्रू अपनी ज़िंदगी को कंट्रोल कर सकता है, फ्री will के ज़रिए अपनी यानी अपनी अपनी एबिलिटीज़ के ज़रिए डिसीजंस लेते हैं जब इंसान, तो वो ये इस अप्रोच में आ जाते हैं ह्यूमनिस्टिक में, ठीक है। इसकी बेसिक असम्पशंस क्या हैं कि कंसीडर करते हैं हम लोग सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस को, और इसके अलावा जितने भी सर्कमस्टेंसेस होती हैं बिहेवियर के पर्सन को वो हम इसमें बिल्कुल भी गौर नहीं किए जाते। नेक्स्ट इसमें इसमें क्या फ़र्क है ह्यूमनिस्टिक में और साइकोडायनामिक में और बिहेवियरिस्ट अप्रोच में। ह्यूमनिस्टिक अप्रोच है ये इंसान के अनकॉन्शियस को डिटरमिन करती है, ठीक है। जो बिहेवियरिस्ट है वो एक्सटर्नल डिटर्मिनेंट्स को करती है, जबकि जो ह्यूमनिस्टिक अप्रोच है ये ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक है, ठीक है। नेक्स्ट is free will क्या होता है? Free will human possess the ability to make decisions about their life, ठीक है। सेंट्रल थीम क्या है इसकी? सेंट्रल थीम इसमें यह है कि हम लोग कैपेबल होते हैं शेपिंग their destiny, यानी इंसान अपनी किस्मत को शेप कर सकता है ख़ुद, वो डिसाइड कर सकता है कि क्या चीज़ ठीक है क्या चीज़ नहीं है। हेयर एंड now इसमें इम्पोर्टेंट है, wholeness and completeness of personality इसमें इम्पोर्टेंट है। अब इस अप्रोच में हमने क्या क्या एम्फोसाइज करना है, एक तो कैपेसिटी पर्सनल ग्रोथ की और, और एक उसकी फ्रीडम, कि इंसान की अपनी फ्रीडम क्या होती है, उसके अंदर की वैल्यूज़ क्या हैं, ठीक है, और सेल्फ फुलफिलमेंट के। आगे इमरजेंस इसकी किस तरह हुई, इमर्ज की इसका रिएक्शन हुआ perceived limitations of psychodynamic theories, इसमें थेरीज दी गई, साइकोएनालिसिस की गई, ठीक है। बिहेवियरिस्ट जो है वो उन्होंने अंडरस्टैंड किया इंटरप्रेटिंग बिहेवियर को इंडिविजुअल के, जैसे कि कार्ल रोजर हो गए, अब्राहम मैस्लो हो गए, उन्होंने स्ट्रॉन्गली फेल्ट किया कि that approaches prevalent from that time could not adequately address issue like meaning of behavior, ठीक है।
आगे आ जाते हैं कार्ल रोजर्स 1902 1987 तक। ये बॉर्न हुए थे 1902 में ओक पार्क में। अब इनका जो ह्यूमनिस्टिक अप्रोच की एक फाउंडर थे और इन इन्होंने थेरापिस्ट की इसमें ट्वेंटी सेंचुरी में, ठीक है, इन्होंने रिसर्च की कि जो आफ्टर डेथ है वो क्या इंसान की सिचुएशन हो जाती है, ठीक है। इन्होंने क्लिनिकल इसमें प्रैक्टिस की थी। आगे रोजर्स की अप्रोच क्या थी क्लिनिकल थ्योरी पर इसमें उन्होंने काम किया, एक्सपीरियंस किया क्लाइंट्स पर, ठीक है, क्लाइंट्स पर उन्होंने क्लिनिक में एक्सपीरियंस किया, उनकी कुछ जो रिचनेस और उनकी जो थ्योरी थी वो मैच करती थी फ्राइड से, ठीक है, फ्राइड के साथ कुछ हद तक ही मैच कर रही थी। अब इसमें इसने एक सिंगल फैक्टर लिया था फोर्स ऑफ लाइफ, कि फोर्स ऑफ लाइफ जो है इंसान जब फुली फंक्शनिंग होता है तब उसकी वो पर्सन जो होता है उसमें तमाम चीज़ें वो कर सकता है, तब वो फुली फंक्शनिंग होता है, जितनी चीज़ें वो कर सकता है। यानी to be fully functioning mean psychological adjustment भी इसमें आ जाती है और फिजियोलॉजिकल मेच्योरिटी भी इसमें आ जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है मेन कंसेप्ट इसका क्या था, सेल्फ। सबसे पहले इसने सेल्फ के बारे में बताया कि हमारा जो अपना एक्सपीरियंस होता है अपने बारे में, और आइडियल सेल्फ क्या होती है जिसमें इंडिविजुअल्स गोल्स एंड एस्पायरेशंस, यानी इंसान के अपने गोल, ठीक है, वो आइडियल सेल्फ है। अब, अब फिनोमिनल फील्ड क्या इसमें आ जाता है, individuals unique perception of the world. आगे एक्चुअलाइजेशन टेंडेंसी इसमें आ जाती है जो ड्राइव करता है रिफ्लेक्शन को डिज़ायर की, और आगे आ जाता है need of need for positive regard, यानी इंसान कैसे पॉजिटिव रिगार्ड की नीड उसमें आती है, ठीक है, कंडीशन ऑफ वर्ल्ड। अच्छा, डिफेंसेस इसमें कुछ आ जाते हैं, डिफेंसेस के बारे में हमने पीछे भी देखा था। डिनाइल आ जाता है, डिनाइल में क्या होता है कि जब जब थ्रेटनिंग सिचुएशन होती है तो इंसान जो है वो डिनाइल को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, ठीक है। जैसे फ्राइड ने डिनाइल को रिप्रेशन कहा था, ठीक है, रिप्रेशन। आगे परसेप्चुअल डिस्टॉर्शन क्या आ जाती है, treatment the situation that appear less threatening, जब लेस थ्रेटनिंग सिचुएशन आ जाती है, जैसे कि फ्राइड के थी रैशनलाइजेशन, मीन इसने बस टर्म्स को चेंज कर दिया। आगे आ जाता है neuroticis are apart from the real and ideal, यानी रियल और आइडियल में फ़र्क करना है, रियल क्या है और आइडियल क्या है। रियल जो आपके इर्द गिर्द हो रहा है नेचुरली, ठीक है, और आइडियल जो अब आप उसको इम्प्रूव करते हैं, बहुत अच्छा करते हैं, वो इम्प्रूव वो फिर आइडियल में आ जाती है। अब साइकोसिस क्या है, साइकोसिस occur when a person defense are overwhelmed, their senses self become shattered into little disconnect pieces, ठीक है, जब उनकी सेंसेस जो हैं छोटे छोटे पीसेस में कन्वर्ट हो जाती हैं, शैटर्ड हो जाती हैं, वो उसकी साइकोसिस हो जाती है, ठीक है। कार्ल रोजर्स की साइकोथेरेपी क्या थी, इसको हम कंट्रीब्यूशन ऑफ थेरापी भी कहते हैं, यानी person centred client centred therapy, ठीक है। इसमें क्लाइंट जो है उनको बेसिकली उन पर एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं, ठीक है। इसमें रिफ्लेक्शन जो है वो वो क्या है, जब mirroring of the emotional experience, reflection उस पर डालते हैं जिसमें भी उनके इमोशनल एक्सपीरियंस होते हैं उन पर, ठीक है। इसमें तीन उसकी क्वालिटीज़ थी, एक थी कॉन्ग्रुएंस यानी जेन्युइननेस, ऑनेस्टी विद क्लाइंट, ये थेरापिस्ट की क्वालिटीज़ मस्ट होनी चाहिए, ठीक है। एक एम्पथी, एक होता है एम्पथी और एक होता है सिंपथी, लेकिन हमेशा थेरापिस्ट होता है उसको एम्पथी होना चाहिए, सिंपथी नहीं, ताकि वो अपने क्लाइंट को फील कर सके उस जगह पे ख़ुद को रख के, ठीक है, एक रिस्पेक्ट उसको देनी। आगे इब्राहिम मैस्लो आ जाते हैं, वो अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे। अब उसके की पॉइंट्स क्या थे कि जो पॉजिटिव साइड होती है ह्यूमन बींग्स की, उसने उसको देखा था, ठीक है, उसने उस पर उसी पे ज़्यादा काम किया, सेल्फ डिस्ट्रक्शन पे उसने काम किया, ठीक है। उसने रिस्पॉन्स दिया कि जो wrong is saying need only physiological nature, need motivate human action, यानी अगर इंसान को ज़रूरत पड़ती है तो वो मोटिवेट होता है। अब इसने कुछ बेसिकली स्ट्रक्चर दिए थे इसके, ठीक है। सबसे पहले देखिए सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन वो पर्सन होता है जो जिसको लगता है कि ये सबसे, अब ये इसका सबसे ज़्यादा हाई लेवल है, जब उसे लगता है कि उसने हर चीज़ पा ली है तो वो सेल्फ एक्चुअलाइज्ड होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखें मेटा नीड्स, इसकी कैटेगरी में आ जाती है मेटा नीड्स और डेफिशिएंसी नीड्स। मेटा नीड्स में आ जाती हैं वो नीड्स जो desire to grow rather than the meeting or deficiency, यानी एक्सप्रेस करना सेल्फ एक्चुअलाइजेशन के लिए, ठीक है। और जो डेफिशिएंसी नीड्स नीड्स आ जाती हैं, इसमें एस्टीम नीड आ जाती है, लव नीड आ जाती है, फिजियोलॉजिकल नीड्स आ जाती हैं, जितनी भी हमारी खाना वगैरह, ठीक है। अब इसने फिजियोलॉजिकल नीड्स को क्या क्या यहाँ पे बताया, हंगर, फूड इसमें आ जाता है, ठीक है। ओवर ईटिंग अगर हम करें तो एनोरेक्सिया हो जाता है। अब सेफ्टी नीड्स में क्या आ जाती हैं, फुलफिल्ड तौर थ्रू प्रोफेशनल जॉब, जॉब वगैरह में आ जाता है, ठीक है। इसमें फोबियाज आ जाते हैं अगर हम इसकी डिजीज़ के बारे में बात करें। लव एंड बिलोंगिंगनेस में क्या आ जाती है, फुलफिल अगर हो तो वो मैरिज, ठीक है, और अगर नहीं हो तो एंटी सोशल पर्सनैलिटी, वो अकेला बंदा हो जाता है। एस्टीम नीड्स आ जाती हैं फुलफिल थ्रू अवार्ड्स वगैरह, और नहीं होंगे तो वो डिप्रेशन में चला जाएगा। और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन जो होता है वो फिल फुलफिल्ड होता है थ्रू पेंटिंग, राइटिंग, सिंगिंग, और नहीं तो फिर वो आइसोलेशन में चला जाएगा। आगे इस पर क्रिटिसिज्म की गई थी वो ये कि कुछ पॉइंट्स इसमें थे जहाँ पे उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया। For all case distribute and neatly order these needs, उसने नीटली ऑर्डर नहीं था किया इन नीड्स को, ठीक है। आगे इसमें एक्सटेंशन की गई ह्यूमनिस्टिक अप्रोच में, ठीक है। कॉग्निटिव अप्रोच आ जाती है सबसे पहले। आ, अगली हमारे पास अप्रोच है cognitive from the nineteen twenty to nineteen sixty behaviourism dominate psychology in United State. इसमें कॉग्निशन आ जाता है। कॉग्निशन क्या है, जो हमारा मेंटल प्रोसेस होता है जब हम एक्वायर करते हैं, स्टोर करते हैं नॉलेज को, उसे बोलते हैं कॉग्निशन। जिस जितनी भी परसेप्शन करते हैं मेमोरी की, थिंकिंग की, प्रॉब्लम सॉल्विंग की, ठीक है, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं कॉग्निटिव psychology में। Cognitive process versus computer, cognitive versus computer.
कॉग्निटिव प्रोसेस ऑलमोस्ट कंप्यूटर की तरह, जिस तरह हम कंप्यूटर में एक प्रोसेस होता है, कोई इन्फॉर्मेशन ली जाती है, देन उसको स्टेप बाय स्टेप परसेप्शन की जाती है, फिर रिट्राइव की जाती है, ये सारी चीज़ें सेम हमारा माइंड भी वैसे ही कर रहा होता है, ठीक है। यहाँ पे जेन पियाजे का उन्होंने जिक्र किया। जेन पियाजे ने क्या किया, 1920 में एक एडमिनिस्टर किया था school, intelligent test in school. पियाजे ने क्या किया, हाउ टू चिल्ड्रन थिंक, उसने देखा कि बच्चे किस तरह सोचते हैं, ठीक है, उसने इस पर टेस्ट किए, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास B F Skinner. B F Skinner ने क्या किया था, according to law of operant condition के थ्रू उसने सेम फूड के फूड के एक पैलेट्स लिए और उसने इसमें लर्न किया कि किस तरह वो बटन प्रेस करने पे सीखते हैं, ठीक है, कॉग्निटिव थॉट्स को। आगे आ जाता है नॉम कॉस्मगे, उसने चार्ज किया था that Skinner's account language development was wrong. उसने कहा कि स्किनर की जो डेवलपमेंट है वो रॉन्ग है। इसने क्या किया था कि ह्यूमन जो कैपेसिटी है वो लैंग्वेज होती है वो इननेट होती है, ह्यूमन के अंदर से ही वो खुद पहले से ही सीखी होती है, ठीक है। आगे आता है कॉग्निशन का मतलब क्या है, द नाउन नॉलेज और प्रोसेस प्रोसेस ऑफ नॉलेज। अब इसमें क्या क्या एम्फोसाइज करते हैं, थॉट्स को, फीलिंग्स को, वैल्यूज़ को, एक्सपेक्टेशंस का मेन एम्फोसाइज क्या है, इंसान का बिहेवियर जो है, कॉग्निटिव बिहेवियर है, इंसान का जो सोचने का अंदाज़ है, स्टिमुलाई और उसका फिर रिस्पॉन्स देना, ठीक है, ये सारी चीज़ इसमें आ जाती हैं। Areas of areas of special interest, इसमें क्या आ जाते हैं, इमोशंस आ जाते हैं, सोशल बिहेवियर, बिहेवियर मॉडिफिकेशन, ठीक है। आगे cognitive include element physio psychology, linguistic, computer science and इसमें सारी चीज़ें आ जाती हैं, इसलिए इसको हम हाइब्रिड साइंस भी कहते हैं, ठीक है। आगे हमारे पास आ जाता है emotions and cognitive approach. Pioneer ने यहाँ पे काम किया था 1971 में। उसके according emotion result from the physiological arousal, जब हमें कोई ज़रूरत पड़ती है फिजियोलॉजिकल, उससे हमारे इमोशंस जो है वो अरोज करते हैं, ठीक है। उसमें फिर एवोल्यूशन होती है ऑफ द सिचुएशन के मुताबिक। स्केटर्स थ्योरी क्या थी इमोशंस की, कि जो स्टिमुलस होते हैं वो एलिकेट करते हैं इनकमिंग, जैसे इनकमिंग कार, ठीक है, वो परसेप्शन करते हैं हम, फिर हमारा हार्ट जो होता है उसको पाउंडिंग करता है, देन हम we afraid, then we felt emotion fear, ठीक है। यानी इमोशन किस तरह क्रिएट होता है, कोई एक्सपेरिमेंट के थ्रू हमेशा, ठीक है। रिचर्ड लेजर ने यहाँ 1984 में मेंटेन किया था, emotional experiments could not understood unless we understand how to goes the environment is evaluated. यानी इन्वायरमेंट के अंदर ही जाकर हम इमोशनल psychology को देख सकते हैं। कॉग्निटिव अप्रोच और सोशल बिहेवियर, यहाँ पे जॉन डॉलर थे और नील मिलर, उन्होंने एम्फोसाइज किया importance of cognitive behaviour determine by Kelly's personal constructive theory. इसमें उन्होंने इसमें क्या किया था कि how a person cognitively construct this world, वो किस तरह अपनी ही दुनिया बनाते हैं अपनी थिंकिंग के थ्रू, अपनी बिलीव्स के थ्रू, ठीक है। आगे मिकाइल्स मिस्कल्स Cognitive social personality theory, इसके through according to how a person respond to environment stimulus, जो इन्वायरमेंट स्टिमुलस किस तरह पर्सन जो है इस पर रिस्पॉन्स करता है, व्हाट इज़ पर्सन नोज एंड ये तमाम चीज़ें क्या कहलाएंगी, कंपिटेंसीज, ठीक है। किस तरह पर्सन जो करेगा काम, किस तरह उसे पता चलेगा। इसमें क्या क्या आ जाते हैं, इनकोडिंग स्ट्रेटजीज, कहीं कैसे वो प्रोसीड करेगा, प्रोसेस करेगा मैं इंफॉर्मेशन को, then expectations and personal values and then self regulatory system. आगे आ जाता है बंडोरा की कॉग्निटिव थ्योरी। उसमें क्या था, अल्बर्ट बंडोरा 1986 में उसने कंबाइन किए थे रूल्स को लर्निंग के और एम्फोसाइज किया complex human interactions in social settings. Observational इसकी लर्निंग क्या थी, इसका मेन कंपोनेंट था सोशल लर्निंग के लिए, ठीक है। सोशल लर्निंग किस तरह इंसान अपने इर्द गिर्द देख कर उन चीज़ों को अपने मॉडलिंग करके अपनी पर्सनैलिटी में करेक्टर लेके आता है, ठीक है। जैसे अच्छा आगे काउंटर्स सोशल इंटेलिजेंस, इसमें क्या था, नैन्सी काउंटर ने और उनके कलीग्स ने 1987 में ये दिया। इस इसने रेफर किया थी एक्सपर्टीज़ को, ठीक है। Person uses the different situations and the theory explain several type of individual, यानी इसमें चॉइस ऑफ लाइफ गोल, यानी किस तरह इंसान अपनी लाइफ गोल्स को चूज़ करता है, then use of knowledge in social instructions. आगे आता है कॉग्निटिव अप्रोच बिहेवियर मॉडिफिकेशन। इसमें नेगेटिव जितना भी हमारा बिहेवियर उसको मॉडिफाई किया जाता है, कंस्ट्रक्ट किया जाता है, ठीक है। इंसान के बिलीव्स को चेंज करके पॉजिटिवली रखा जाता है, ठीक है, उनको इन्फोर्स किया जाता है। आगे आता है अल्टरनेटिंग बिलीफ सिस्टम, इनको अल्टरनेट किया जाता है उनके बिलीफ सिस्टम को, अगर तो वो नेगेटिव है उनको फिर इरेशनल बिलीफ सिस्टम है तो उनको थेरेपिस्ट जो है वो अल्टर करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इसके काज क्या है, cognitive theory of depression. Cognitive theory of depression में जो थेरेपिस्ट हैं वो डिप्रेसिव पर्सन को चेंज करते हैं, उनके फॉल्टी पैटर्न्स को, जितनी भी उनकी प्रॉब्लम्स होती हैं उनको सॉल्व करते हैं। अब वो कौन कौन से टैक्टिक्स यूज़ करते हैं, ठीक है। आज सबसे पहले मेरे पास आ रहा है रैशनल इमोशनल बिहेवियर थेरेपी। इसमें क्या होता है, डेवलप्ड बाय एल्बर्ट एलिस, उसने क्या किया था इसमें, ये कुछ डिकेड्स की उसने, ठीक है, made significant break thought understanding brain, उसने ब्रेन को समझने के लिए कुछ मेंटल प्रोसेसेस किए, ठीक है, कॉन्शियसनेस पे, मेमोरी डिस्टॉर्शन पे कंपिटेंस किए, ठीक है, रैशनली जेनेटिक इन्फ्लुएंस बिहेवियर देखा, ये तमाम चीज़ें उसने देखी कि किस तरह हम रैशनल इमोशनल बिहेवियर को ठीक कर सकते हैं। यहाँ तक था हमारा आज का lesson. Thank you so much. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।